जी का मानना है कि परंपरागत आयुर्वेदिक चिकित्सा के द्वारा सभी भयावह रोगों से छुटकारा पाया जा सकता है, लेकिन प्रयास करें कि रोग ही न हो। स्वस्थ रहना उत्तम स्वास्थ्य का परिचायक है। इसके लिए नियमित योग व संयमित दिनचर्या का पालन करें। फिर भी कोई रोग हमें घेर लेता है तो परंपरागत आयुर्वेदिक एवं घरेलू उपचारों के द्वारा उससे निजात पा सकते हैं। स्तन कैंसर, स्तन की गांठ, माताओं का दूध न उतरना महिलाओं की बड़ी बीमारियां हैं, जिनके कारण पूरा पारिवारिक व व्यक्तिगत जीवन उलझ जाता है। अमूमन चालीस वर्ष की उम्र के बाद महिलाओं में स्तन कैंसर ज्यादा होता है। इसके लक्षणों को देखें तो स्तन में गांठ, सूजन या आकार में बदलाव प्रमुख हैं। संकोच व लापरवाही के कारण ये गंभीर अवस्था तक पहुंच जाता है। स्तन कैंसर के कारणों में जहां धूम्रपान, शराब, फास्ट फूड और शारीरिक निष्क्रियता बड़ा कारण है, वहीं हार्मोन्स में बदलाव, एक्सरे कराने, कम उम्र में मासिक धर्म का आना और संतान न होना आदि प्रमुख हैं। यदि परिवार में किसी को स्तन कैंसर हुआ हो, उसके कारण भी स्तन कैंसर की संभावना बढ़ जाती है। स्तन की गांठ, इसे स्तन कैंसर की प्रारंभिक अवस्था भी कहा जाता है, जो कि चोट लगने, सामान्य रूप से स्तनपान न कराने, छोटा ब्रा को पहनने और शरीर के आंतरिक रोगों के कारण होता है। सामान्य रूप से यदि स्तनों पर झुर्रियां पड़े, लाल हो जाए, खरोच हो, स्तनों में दर्द हो, निप्पल धस जाए, निप्पल में खून आए और स्तन में दर्द के साथ ही बुखार आए, तो ये स्तन गांठ के लक्षण हैं। नवप्रसूता महिलाओं में दूध न उतरना भी स्तन कैंसर के कारणों में से एक है। स्तनपान नवजात बच्चे के लिए अमृत तुल्य है, लेकिन अनेकों महिलाओं में दूध कम बनता है या दूध उतरता ही नहीं, जिससे न सिर्फ महिलाओं का स्वास्थ्य बिगड़ता है बल्कि बच्चा मां के दूध से भी वंचित रहता है। महिलाओं की इन्हीं परेशानियों को देखते हुए आज के अंक में ACHARYA BALKRISHNA जी महाराज आपको ऐसे अनेकों आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों एवं घरेलू उपायों के बारे में बताएंगे, जिससे स्तन कैंसर, स्तन की गांठ व माताओं के दूध न उतरने आदि की परेशानियों से मुक्ति पा सकती हैं।
आज हम आपको बहुत ही चमत्कारिक जो पौधा है, इसका जो नाम है लाजवंती या लजालू कहा जाता है और हिंदी में हम इसको छुई-मुई बोलते हैं। तो आज हालांकि यह कोई बहुत बड़ी व्याधि नहीं है, पर एक बहुत बड़ी समस्या है। तो स्तन की सुंदरता के लिए स्तन की सुंदरता के लिए न जाने कितने सारे तेल और मसाज की चीज़ें और न जाने किस किस तरह के पदार्थ बाजार के अंदर हैं, वो नुकसानदायक आपके लिए हो सकते हैं, हो सकता है कि कुछ भी ना लाभ करें। तो इस छुई-मुई के पत्तियों को और इसकी जड़ को पीसें और इसमें अश्वगंधा मिला करके यदि माताएं बहनें प्रतिदिन अपने स्तनों पे कुछ समय तक मालिश करती हैं तो निश्चित रूप से उनके जो स्तन का, जैसे बच्चा होने के बाद में विशेष करके स्तन ढीला हो जाता है या फैल जाता है, उस स्थिति में ये अत्यंत कारगर है। स्तन को सुंदर और सुडौल बनाने के लिए मैंने जैसे कहा कि ये एक कोई बहुत बड़ी व्याधि तो नहीं है, फिर भी ये समस्या है। कल की ही बात है, आती हैं पतली पतली बहनें, वो भी कहती ACHARYA ji पतला होने का उपाय बताइए। एक फैशन बन गया है। अतिकृशता भी बीमारी का कारण है। आप जितना आपका वजन रहना चाहिए उतना ही रखें, वो ठीक है। तो जहाँ शारीरिक व्याधि के रूप में इस तरह की स्थिति है, स्तन की सुंदरता को ही नहीं बढ़ाता है, सुडौल ही नहीं करता है, इसकी जो जड़ें हैं वह गांठ को भी खोल देती हैं। जिन माताओं और बहनों को स्तन पे गांठ है, कैंसर होने की संभावना है। आज दुनिया के अंदर कैंसर के रोगों में सबसे भयानक जो फैला हुआ जो कैंसर है वह स्तन कैंसर है। बहुत मेरी माताएं बहनें पीड़ित हैं, क्योंकि उसमें एक कारण और भी है। हालांकि शहरों की या पढ़ी लिखी जो मेरी बहनें हैं, हमारी माताएं हैं, हमारी बेटियां हैं, वो थोड़े से जागरूक हैं, परंतु ग्रामीण क्षेत्रों में अभी भी अजागरूकता है। माताएं बहनें इस तरह के रोगों के संदर्भ में जो यौन जनित रोग हैं या स्तन की या योनि जनित जो बीमारियां हैं, उनके विषय में चर्चा करने से वो थोड़ी सी पर्दा करती हैं, शर्माती हैं। हमारे चाहे हिंदू समाज में है, जैन में है, बौद्ध में है, क्रिश्चियन में है, या विशेष करके जो मुस्लिम समाज की मेरी माताएं बहनें हैं, उस समय पर वो काफ़ी पीड़ा को झेलती ही रहती हैं और बीमारी जब महामारी का रूप ले लेती हैं, उनके काबू से जब वो बाहर होती हैं तो वो माताएं, वो बहनें फिर चिकित्सा के लिए जाती हैं। कई बार बहुत देर हो चुकी होती है। ये लाजवंती अच्छी लगती है, आप इसको घर में भी लगा सकते हैं, गमले में भी लगा सकते हैं। थोड़ी सी आपकी जगह पर लोन हो, एक बार इसको थोड़ा सा लगा दीजिए, फिर तो ये अपने आप ही फैलती है। तो इतनी फैलती है, यदि खेत आदि में कहीं आप लगा दें तो बाद में इसको ख़त्म करना मुश्किल हो जाता है। तो ये इतनी अच्छी है ये लाजवंती। जिन माताओं और बहनों को स्तन पे गांठ है, कैंसर होने की संभावना है, तो वो इसकी जड़ को आप पीस लें, अश्वगंधा की जड़ को पीस लें, फिर आप स्तन पे लगाएं, दोनों ही लाभ होगा। इससे स्तन सुडौल और सुंदर तो होंगे, परंतु उसके अंदर जो गांठें हैं, जो फाइब्रोइड्स हैं, वो भी इससे डिसॉल्व हो जाएंगे, उससे घुल जाएंगे, उससे वो पिघल जाएगा। तो एक औषधि से दोनों ही लाभ आपको मिलेंगे। और गांठ होने की जो संभावना यदि आपको लगता है तो उस स्थिति में भी आप इस लाजवंती को घिस करके नियमित रूप से कुछ दिन लगाइए। ये बहुत ही अच्छी औषधि है, बहुत चमत्कारिक औषधि है।